हाँ, Gift Nifty कह रहा है भाई साहब पौने तीन सौ पॉइंट का गैप डाउन। दिखा दीजिए, वैसे एशिया आपकी स्क्रीन पर आएगा। एशिया में हाईलाइट वैसे एक निक्केई है जो हम लोग सुबह चर्चा कर रहे थे, अभी फिर से चर्चा में आएगा। थोड़ा बहुत अच्छे स्टेटमेंट वहां से आना। निक्केई देखिए धीरे धीरे करके वो जो चार साढ़े चार परसेंट का एक दिन का कट था नए पीएम के अनाउंसमेंट के बाद, कैसे वो बढ़िया तरीके से रिकवर कर रहा है। बाकी हमारे लिए इंपॉर्टेंट एशिया इसलिए नहीं है क्योंकि इन्होंने कर ग्लोबल संकेतों पर रिएक्ट कर दिया। Iran, Israel, Middle East conflict जो कहना है कह लीजिए, उस पर रिएक्शन उनके आ चुके हैं। अपन छुट्टी पे थे, तो अब छुट्टी पे लेकिन होरमाज बहुत बिजी थे क्योंकि बहुत कुछ समेटना था, बहुत कुछ बटोरना था। होरमाज दो पार्ट में तोड़ते हैं। पहला और ज्यादा इंपॉर्टेंट जिसकी बहुत चर्चा हुई है एस्केलेटिंग या बढ़ता हुआ मिडल ईस्ट का क्राइसिस या टेंशन। ट्यूसडे ऑनवर्ड्स क्या क्या अपडेट्स हैं हमारे पास और इस समय ताजा स्थिति है क्या?
अब सबसे बड़ा अपडेट तो ये हुआ कि ट्यूसडे रात को ईरान ने इसराइल के ऊपर बैलिस्टिक मिसाइल्स दागे। Most of those missiles intercept हो गए थे, बट कुछ लगे। पर इसराइल ने अब ये कहा है कि हम रिटेलिएट करेंगे और रिटेलिएशन ईरान को बहुत महंगा पड़ेगा। ये इसराइल का, इसराइल की तरफ से स्टेटमेंट आया है प्रधानमंत्री नेतन्याहू की तरफ से। अब यूएस ने भी, जो बाइडन साहब जो है उन्होंने भी कहा कि आपको पूरा हक है रिस्पॉन्ड करने का, लेकिन आप एक नियमित तरीके से रिस्पॉन्ड करिएगा, क्योंकि आप ईरान के अगर परमाणु ठिकानों पर हमला करेंगे उस बात को हमारा समर्थन नहीं है, ये जो बाइडन साहब ने कहा। तो अब मसला ये हो गया है कि ईरान और इसराइल और ये पूरे मिडिल ईस्ट में जो है, लेबनान है, सीरिया ले लीजिए, इसराइल, ईरान, ये सारे अब एक कॉन्फ्लिक्ट में जुड़ गए हैं। इस वजह से कच्चे तेल में भी एक उछाल देखने मिला। हम मंगलवार को सत्तर डॉलर के नीचे चले गए थे, अब वापस पचहत्तर डॉलर के आसपास आ गए हैं। डॉलर इंडेक्स जो कमज़ोर हो रहा था, कह रहे थे कि अब कमज़ोर डॉलर होगा तो इससे अच्छी बातें होंगी, लेकिन अब डॉलर भी दो हफ्ते के ऊंचे स्तर पर आ गया है। गोल्ड प्राइसेस, गोल्ड में खरीदारी हो रही है क्योंकि हेवन बाइंग चल रही है, तो उस लिहाज से अब ये जियोपॉलिटिकल टेंशन्स की वजह से ये सारी चीज़ों में गोल्ड, डॉलर और क्रूड ये सारे फोकस में आते हुए दिख रहे हैं।
लीजिए भाई, एक तो क्राइसिस बढ़ रहा है, वॉर का खतरा बढ़ रहा है, वो सरदर्द, और हमारे लिए एडिशनल इन सब के बीच में क्रूड में चार पांच डॉलर का उछाल जो स्टॉक मार्केट आज खुलते ही डाइजेस्ट कर रहा होगा। दूसरा, इसके अलावा यूएस में, जापान में, एशिया में कुछ इंपॉर्टेंट क्यूज हमारे लिए other than this Middle East crisis. हालांकि फोकस आज यहीं रहने वाला है, फिर भी कुछ नजर रखनी है।
फोकस यही होगा, लेकिन मसले यूएस के अपने अलग है, जापान के अपने अलग है। यूएस में भी हुआ यह है कि कुछ पैंतालीस पचास हज़ार जो पोर्ट वर्कर्स है वो हड़ताल पे चले गए, ज़्यादा पैसों के लिए, वर्किंग कंडीशंस के लिए, उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वो उनके अनसर्टेनिटीज़ की वजह से वहाँ के बाज़ार उनके एज पर है।
उससे अपने को भी कुछ फर्क पड़ेगा जी, सरदर्द होगा।
वहाँ पे भी अब ऐसा हो गया है कि नॉन फार्म पेरोल का डेटा आएगा कल, उस वजह से एक अनसर्टेनिटी बनी हुई है। जो अब फेड क्या करेगा आगे चलकर। अब जेरोम पावल ने भी कहा था कि अब पचास बेसिस पॉइंट का कट ना हो, पच्चीस पच्चीस के दो हो जाए, तो उस एक वो अनसर्टेनिटी पॉलिसी की वजह से बनी हुई है कि अब फेड आगे करेगा तो क्या करेगा, वो एक चीज़ है। जापान के अपने इश्यूज़ है। जापान में जब गिरावट आई थी मंगलवार को, जो प्रधानमंत्री का चुनाव हुआ था, अब उन्होंने कहा है कि बैंक ऑफ जापान की ऐसी स्थिति नहीं है कि वो दोबारा ब्याज दरें बढ़ाए, जे नए पीएम साहब ने कि हाँ।
ये नए पीएम साहब ने।
अब वो ब्याज दरें बढ़ाए, तो उस लिहाज से येन कमज़ोर हो गया डॉलर की वजह से, जो गिरावट आई वो 2022 के बाद की सबसे बड़ी गिरावट थी, तो इसी वजह से निकाय में रिकवरी हो रही है, वहाँ का सेंटिमेंट पॉजिटिव है। तो उस ये अगर देखा जाए तो ये एक अनसर्टेनिटी जो मिडिल ईस्ट वाली है वो एक कोने में बनी हुई है, लेकिन अपने अपने इश्यूज़ की वजह से ये सारे बाजार जो है वो अपनी तरह से रिएक्ट कर रहे हैं और एक नॉन फार्म पेरोल्स का डेटा जो है वो बहुत महत्वपूर्ण होगा कल के लिए।
ओके, तो ये सारे डेटा पॉइंट्स, लेकिन सबसे बड़ी चिंता इस समय वही है कि इसराइल और ईरान का युद्ध जो और भी जोर पकड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। शुक्रिया हॉर्मस, इस पर नजरें रहेंगी और कच्चा तेल, कमोडिटीज कैसे रिएक्ट करती हैं इन सारी डेवलपमेंट्स पर, वो भी इंपॉर्टेंट रहेगा। लेकिन जो